इस तरीके से घर पर साबूदाने के पापड़ बनाएंगे तो आपके पापड़ बिल्कुल मार्केट जैसे और परफेक्ट बनेंगे और बहुत ही आसान तरीके से इसे आप घर पर बना सकते हैं। साबूदाने के पापड़ बनाने के लिए कौन-कौन सी चीज़ें प्रयोग होती हैं, कौन-कौन सी ट्रिक होती है, साथ ही साथ इस वीडियो में टिप्स ही बताने वाला हूं। दोस्तों बहुत ही आसान विधि से इस पापड़ को आप घर पर बना सकते हैं। ये बच्चे बड़े बूढ़े सभी को पसंद आने wala papad है। बहुत ही कुरकुरा होता है और बहुत ही सॉफ्ट होता है। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। साबूदाना का पापड़ बनाने के लिए सबसे पहले एक कप साबूदाना लिया गया है। इसे हम लोग लगभग एक से दो पानी से अच्छी तरीके से साबूदाने को हम लोग साफ़ कर लेंगे। हल्के हाथों से इसे हम लोग धुल लेंगे। फिर इसे हम लोग दो घंटे के लिए भिगो कर रखेंगे। ज़्यादा पानी इसमें नहीं ऐड करेंगे। ये साबूदाना हमारा साफ़ हो चुका है। अब इसे हम लोग दो घंटे के लिए फ्लो कर रख देंगे। पानी इतना डालना है जितने में हमारा साबूदाना जो है डूब जाए। दो घंटे हो चुके हैं, ज़्यादा पानी इसमें नहीं ऐड किया गया है और ये हमारा जल्दी से फूल चुका है। अब हम लोग इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे। यहाँ पर स्वादानुसार नमक डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। इसे आप कई कलर में बना सकते हैं। यहाँ पर मैं लगभग दो से तीन चार कलर में बनाऊंगा। तो इसे जिस कलर अलग करना है, इसमें हमें कलर मिलाना है, इसे हम लोग अलग अलग कटोरी में निकाल लेंगे और इसमें हम लोग कलर मिलाएंगे। फूड कलर, खाने वाला रंग, या आप इसे घर पर भी बना सकते हैं या मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएगा। यहाँ पर येलो फूड कलर लिया गया है, इसे हम लोग इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा ज़्यादा ही कलर इसमें ऐड करेंगे क्योंकि धूप में सूखते वक्त ये हमारा कलर उड़ जाता है। थोड़ा सा ज़्यादा इसमें कलर ऐड कर देंगे। आप इसे कई कलर में बना सकते हैं। यहाँ पर कई तरीके से कलर मिलाकर इसे अलग-अलग रंग में हम लोग बनाएंगे, जिसे देखने में बहुत ही अच्छा लगेगा। इसमें भी थोड़ा सा कलर ज़्यादा डाला गया है। जो भी कलर हम लोग डालेंगे उसमें थोड़ा सा कलर ज़्यादा डालेंगे। ये देखिए, इसे बनाने के लिए ढक्कन लिए गए हैं। अगर आपके पास ढक्कन है तो ढक्कन ले ले, बहुत ही आसान तरीके से बिल्कुल मार्केट जैसा बन जाएगा। सबसे पहले आपको ढक्कन में ऑयल लगा लेना है। ढक्कन को अच्छे तरीके से धुल लिया गया था। उसके बाद जो हमारे भिगोए हुए साबूदाना है अलग-अलग कलर के, इसी ढक्कन में ऐड कर देंगे और इसी तरीके से सब ढक्कन में हम लोग भर देंगे। अगर आपके पास ढक्कन नहीं है तो आप एक दूसरी विधि मैं बताने वाला हूँ, उसको अभी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल परफेक्ट बनाता है। ये ढक्कन में इसे कर दिया गया है, चारों तरफ इसे भर देंगे और फिर इसे हम लोग कढ़ाई में पकाएंगे। तो अगर आपके पास ढक्कन नहीं है तो आपको एक थाली लेनी है। थाली के चारों तरफ रिफाइंड ऑयल लगा देना है ताकि आसानी से पापड़ हमारा निकल जाए। फिर आपको गोल कोई भी शेप लेना है। यहाँ पर चूड़ी ली गई है और चूड़ी में शेप बनाने के लिए, गोल शेप बनाने के लिए इसे इसमें साबूदाना जो भीगा हुआ था उसे इसमें ऐड कर देंगे। इसी तरीके से सारी चूड़ी में हम लोग अलग-अलग तरीके से इसमें भर देंगे ताकि हमारा गोल बिल्कुल शेप आ जाए। ये देखिए, फिर चूड़ी हम लोग निकाल लेंगे ताकि हमारा शेप बना रहे। अब इसे हम लोग पकाएंगे। तो पकाने के लिए हम लोग कढ़ाई का इस्तेमाल करेंगे। इसे भाप में पकता है बहुत जल्दी दोस्तों, ये हमारा पापड़ तैयार होकर रेडी हो जाएगा। अब एक कढ़ाई ली गई, थोड़ा सा बड़ी कढ़ाई ली गई है। उसके बाद इसमें ढेर सारा पानी डाला जा रहा है। अब इसे हम लोग पानी को तब तक गर्म करेंगे जब ये हमारा भाप आने लगेगा, यानी उबलने लगेगा। अब इसमें हम लोग स्टैंड डाल देंगे। अगर आपकी कढ़ाई थोड़ा सा ज़्यादा बड़ी है तो इसमें आपको स्टैंड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर हम लोग चूड़ी वाला शेप दिया था, इसे इसमें थाली को ऐड कर देंगे। ध्यान रखना है दोस्तों कि हमारा भाप में पकेगा तो इसे आप थाली से ढक दें ताकि हमारा नीचे से भी भाप से पके और ऊपर से भी भाप से अंदर तक ये पक जाए। लगभग दो से तीन मिनट का समय लगेगा, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। जब ये हमारी भाप आने लगेगी तो भाप में दो से तीन मिनट तक ये हमारा इसे ढक कर पकाना है। दो से तीन मिनट के बाद ये साबूदाना आपस में हमारे जुड़ जाएंगे गीले होकर। अब इसे हम लोग अलग कर लेंगे। आप इसे हाथ से चेक कर सकते हैं, जब ये आपस में चिपक जाए इसका मतलब ये पापड़ हमारा हो चुका है। इसी तरीके से ढक्कन वालों को भी पका लेना है। इसे भी हम लोग कढ़ाई में डाल देंगे और इसे ढक कर पकाएंगे। आप थाली या बड़े बर्तन से इसे ढक दें ताकि ये भाप में हमारा दो से तीन मिनट में अच्छे तरीके से पक जाए। हल्का सा ये जब ठंडा हो गया, ज़्यादा ठंडा नहीं है, हल्का सा गरम गरम जल्दी आसानी से निकल जाएगा। इसे हम लोग चम्मच से निकाल लेंगे और इसे एक पन्नी पर फैला देंगे। ये जो ढक्कन वाला बहुत ही आसानी से निकल जाएगा, हाथों से हल्का हल्का प्रेस करना है। और देख रहे हैं ये पापड़ हमारा बनकर रेडी हो चुका है। इसे हम लोग धूप में सुखा लेंगे। लगभग एक से दो दिन में ये आसानी से हमारा सूख जाएगा। ये देखिए हमारे बिल्कुल बनकर परफेक्ट रेडी हो चुके हैं और इसे हम लोग फ्राई करेंगे। इसे हम लोग मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। इसे डाल दिया गया पापड़ को और देखिए बहुत ही आसान तरीके से जल्दी से ये पापड़ हमारा भून कर रेडी हो चुका है। बहुत ही कुरकुरा और बहुत ही अंदर से सॉफ्ट है खाने में। इसे घर पर ट्राई करें, बहुत ही मज़ेदार लगेगा। बच्चे बड़े बूढ़े सभी को पसंद आने वाला पापड़ है। मैं इसी तरीके से ढेर सारी वीडियो लाने वाला हूँ। आपको कौन सी रेसिपी चाहिए आप नीचे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।